हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sikandar Mansuri और आप देख रहे हैं perfect clips roll. तो दोस्तों, आज की video हम बात करने वाले हैं Hitachi air conditioner के बारे में और उसके बारे में पूरी details देंगे। तो दोस्तों, video स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए और video को like कीजिए। तो दोस्तों, जितने भी बेस्ट मॉडल है सभी ब्रांड के, सभी की लिंक मैं इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आपको बाय करना है तो दोस्तों बाय भी कर सकते हो, प्राइस भी चेक कर सकते हो। दोस्तों, हिताची एक जापानीज़ ब्रांड है, इनकी प्रोडक्ट क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। काफ़ी सालों से इंडिया को ये क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी ये इंडियन मार्केट में काफ़ी सालों से है। स्प्लिट एसी, विंडो एसी और काफ़ी सारे अप्लाइंसेस प्रोडक्ट भी है। स्प्लिट एसी की बात करें तो इनकी स्प्लिट एसी काफ़ी अच्छी है। इनके स्प्लिट एसी जो होते हैं दोस्तों इंडिया में ही मैन्युफैक्चर हो रहे हैं। और तो दोस्तों अब बात करते हैं इनकी टेक्नोलॉजी के बारे में, यानी Hitachi air conditioner के अंदर आपको क्या-क्या टेक्नोलॉजी देखने को मिल रही है। दोस्तों, हिताची की एयर कंडीशनर के अंदर आपको देखने को मिलेगी आई फ्रेश टेक्नोलॉजी। इसको फ्रोस्ट वॉश टेक्नोलॉजी भी बोलते हैं। फ्रोस्ट वॉश टेक्नोलॉजी का मतलब होता है Hitachi ac का जो इंडोर यूनिट होता है वाटर के थ्रू ऑटोमेटिकली वॉश हो जाता है। Hitachi ac के रिमोट में आई फ्रेश का बटन दिया हुआ है। जैसे ही आप उस बटन को प्रेस करते हो, Hitachi ac का जो इंडोर यूनिट होता है उसका टेम्परेचर माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस पे पहुँच जाता है और उसके Hitachi ac के कॉइल के ऊपर बर्फ़ जमने लगती है। वो बर्फ़ फिर थोड़ी देर बाद वो पिघलना चालू होती है और इंडोर यूनिट के ऊपर जितने भी धूल मिट्टी डस्ट पार्टिकल लगे होते हैं वो बर्फ़ के पिघलने से जो पानी क्रिएट होता है, पानी के थ्रू पूरा इंडोर यूनिट वॉश हो जाता है। यानी हर बार आपका इंडोर यूनिट वॉश हो रहा है, तो इसलिए इसको फ्रॉस्ट वॉश टेक्नोलॉजी बोलते हैं। दोस्तों, हिताची के एसी के अंदर आपको देखने को मिलेगी सॉफ्ट ड्राई। इसको दोस्तों ऑटो कॉइल ड्राई टेक्नोलॉजी भी बोलते हैं, जिसकी मदद से आपको एक क्लीन एयर मिलती है। दोस्तों, अगर आप कोई एयर कंडीशनर यूज़ कर रहे हो ऑलरेडी तो आपने कभी-कभी देखा रहेगा, जैसे आप एसी को ऑन करते हो तो एसी के एयर के अंदर से स्मेल सी आती है, एक अजीब सी स्मेल आती है, बैड ऑर्डर सी आता है। तो दोस्तों वो इसलिए होता है, जो एसी का जो इंडोर यूनिट होता है उस पर काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर लगने लगता है, मॉइस्चर जमने लगता है। उस मॉइस्चर की वजह से इंडोर यूनिट पे फंगस वगैरह क्रिएट होने लगते हैं, जिसकी वजह से स्मेल सी क्रिएट होती है। तो हिताची की एसी के अंदर ऑटो कॉइल ड्राई टेक्नोलॉजी दी गई है। जैसे ही आप एसी को ऑफ करते हो, एसी स्टैंड बाय मोड पे जाता है, उसका ओनली इंडोर यूनिट वर्क करता है। तो जो इंडोर यूनिट के जो कॉइल होती है उसके ऊपर जितने भी मॉइस्चर डस्ट पार्टिकल लगे होंगे उसको पूरी तरह से ड्राई कर देता है, जिससे फंगस वगैरह सब रिमूव हो जाता है, मॉइस्चर रिमूव हो जाता है, जिसकी वजह से कोई स्मेल क्रिएट होने के चांसेस बिल्कुल नहीं होते हैं और आपको एक क्लीन एयर मिलती है। दोस्तों, हिताची के एयर कंडीशनर के अंदर अगर हम नॉइस लेवल की बात करें तो Hitachi ac जो है सुपर साइलेंटली काम करता है। इसके अंदर नॉइस लेवल काफ़ी कम है। उसका रीज़न ये है कि दोस्तों हिताची के एयर कंडीशनर के अंदर आपको देखने को मिलेगा हिताची का टी फ्लो फैन डिज़ाइन का ब्लोअर। टी फैन फ्लो इसलिए बोलते हैं, यानी हिताची का जो इंडोर यूनिट है उसके अंदर जो ब्लोअर यूज़ किया हुआ है उसका जो डिज़ाइन है फ़ैन की कटिंग का, उसका वेव ब्लेड डिज़ाइन दिया हुआ है, जिसकी मदद से हिताची का एसी साइलेंटली वर्क करता है, नॉइस लेवल काफ़ी कम होता है। और हिताची का जो ब्लोअर है उसका ब्लोअर जो है काफ़ी बड़े साइज़ का है, वो मैक्सिमम एरिया कवर करता है, यानी आपको काफ़ी लंबा एयर फ्लो मिलता है। यानी हिताची का एसी सुपर साइलेंटली काम कर रहा है और सबसे लंबा एयर फ्लो भी प्रोवाइड कर रहा है।
दोस्तों, हिताची का air conditioner penta sensor technology के साथ में आता है। Hitachi ac के अंदर माइक्रो कंट्रोलर है और फाइव फाइव सेंसर लगे हुए हैं। एक्सट्रीम हीटिंग कंडीशन में भी आपको AC perfect uniform cooling maintain करके देता है। और अगर एसी के कोई क्रिटिकल पार्ट या क्रिटिकल कंपोनेंट में किसी भी हीटिंग की वजह से कुछ इशू आता है तो उस कंपोनेंट को एसी सेफ रखता है वो सेंसर की मदद से। Hitachi Air Conditioner के अंदर जितने भी कंडेंसर कॉयल है और कनेक्टिंग पाइपिंग यूज़ किए गए, सारे के सारे 100 परसेंट कॉपर एंड ग्रूव वाले यूज़ किए गए हैं। ग्रूव पाइपिंग का बेनिफिट ये होता है कि एसी के अंदर कूलिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा होता है। दोस्तों, अगर आपके यहाँ पावर फ्लक्चुएशन की प्रॉब्लम होती है तो आपको अलग से स्टेबलाइज़र ख़रीदने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हिताची के inverter air conditioner के अंदर इनबिल्ट स्टेबलाइज़र लगा हुआ है। Hitachi ac का इनबिल्ट स्टेबलाइज़र 160 वोल्ट से लेकर 255 वोल्ट तक काम करता है और हिताची के एसी के कंपोनेंट को या उनके पार्ट को प्रोटेक्ट करता है ताकि बिजली के झटकों से हिताची के एसी के पार्ट ना ख़राब हो। दोस्तों, हिताची के एयर कंडीशनर के अंदर आपको एक यूनिक फीचर देखने को मिलेगा जिसका नाम है फ़िल्टर क्लीन इंडिकेटर। यानी एयर कंडीशनर के फ़िल्टर काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी जमने से चौकअप हो जाते हैं, जाम हो जाते हैं। जाम होने से फ़िल्टर चौकअप होने और जाम होने से प्रॉब्लम ये होती है कि एसी प्रॉपर कूलिंग नहीं कर पाता। तो Hitachi ac के अंदर एक यूनिक फीचर दिया हुआ है फिल्टर फिल्टर क्लीन इंडिकेटर। यानी फ़िल्टर ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी लगने से अगर जाम हो जाता है तो Hitachi ac के इंडोर यूनिट पे एरर आने लगेगा कि आप फ़िल्टर क्लीन करवा लीजिए ताकि आपकी आपको अच्छी कूलिंग मिलती रहे। दोस्तों, हिताची का inverter AC LCD backlight remote के साथ में आ रहा है, यानी Hitachi ac का जो रिमोट है उसमें बैकलाइट दिया हुआ है, यानी आप रात के अंधेरे में भी इजीली एसी का टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हो, स्लीप मोड लगा सकते हो या ऑन ऑफ टाइमर लगा सकते हो। बहुत से एसी के ब्रांड के रिमोट में प्रॉब्लम ये होती है उसमें लाइट नहीं दी गई होती है और अंधेरे में टेम्परेचर चेंज करना बहुत मुश्किल होता है। तो हिताची के एसी में ये एसी के रिमोट में ये प्लस पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है। दोस्तों, Hitachi ac की अगर वारंटी की बात करें, अगर दोस्तों आप फाइव स्टार का हिताची का inverter AC बाय कर रहे हैं तो आपको कंप्रेसर मिलती है दस साल की वारंटी और टू ईयर की कंप्लीट वारंटी मिल रही है और फाइव ईयर की पीसीबी वारंटी मिल रही है। यानी फाइव स्टार रेटिंग वाले मॉडल में आपको दो साल की कंप्लीट वारंटी मिल रही है। अगर आप थ्री स्टार वाला मॉडल लेते हो तो दस साल की कंप्रेसर की वारंटी मिलती है, फाइव ईयर पीसीबी भी और वन ईयर टेक्निकल वारंटी। यानी फाइव स्टार वाले एसी पे पूरे मशीन की दो साल की वारंटी है और थ्री स्टार वाले एसी पे वन ईयर की पूरी कंप्लीट वारंटी आ रही है। इसके अलावा दोस्तों, हिताची के एसी के अंदर आपको इको फ्रेंडली गैस देखने को मिलेगी, यानी R thirty two refrigerant gas के साथ में आ रहा है Hitachi air conditioner. Hitachi air conditioner high temperature पे भी वर्क करता है। अगर बाहर का टेम्परेचर 52 डिग्री टेम्परेचर है तो उस कंडीशन में भी आपको फास्टर कूलिंग मेंटेन करके देता है। दोस्तों, Hitachi Air Conditioner के अंदर सुपर सील्ड फिन्स दी गई है, यानी जो जो हीटिंग कॉइल होती है उसको फटाफट ठंडा करने के लिए जो फिन्स का इस्तेमाल किया जाता है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की फिन्स की इस्तेमाल की गई है, जो हीट एक्शन जिसकी मदद से हीट एक्सचेंजर कॉइल फटाफट ठंडी होती रहती है।
दोस्तों जितने भी बेस्ट एयर कंडीशनर है सबकी लिंक मैंने इस video की डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आपको बाय करना है दोस्तों बाय कर सकते हो, प्राइस भी चेक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको कुछ भी क्वायरी है, डाउट है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.